श्री शिवाय नमस्तुभ्यम सभी को राधे राधे। आमतौर पर सभी घरों में मनी प्लांट का पौधा पाया जाता है, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि इसको लगाने से घर में कभी भी पैसे की कमी नहीं होती।
और सबसे
अच्छी चीज़ ये होती है मनी प्लांट के बारे में कि मनी प्लांट यानी पोथोस 24 घंटे ऑक्सीजन देता है। यह दिन के साथ साथ रात में भी ऑक्सीजन देता है। मनी प्लांट की देखभाल करना आसान है, आप इसे घर के अंदर लगा सकते हैं और यह भारत में ऑक्सीजन के लिए सबसे अच्छे इंडोर प्लांट के पौधे के रूप में हर घर में लगा हुआ आप देखेंगे। तो मनी प्लांट के फ़ायदों के बारे में, फेंगशुई और वास्तु के अनुसार इसके क्या महत्व हैं, आज के वीडियो में आप जानेंगे। वीडियो में मैं आपको रियल जो कारण है वो भी बताऊंगी कि मनी प्लांट को क्यों घर में लगाना चाहिए। वास्तु के अनुसार भी आप इस चीज़ को देख सकते हैं, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी देख सकते हैं। ऐसी मान्यता है कि मनी प्लांट घर में लगाने से सुख समृद्धि आती है, ये सुख समृद्धि का प्रतीक है। इतना ही नहीं, वास्तुशास्त्र में भी मनी प्लांट के पौधे को बेहद खास माना गया है। ऐसा माना जाता है कि जिस घर में मनी प्लांट का पौधा होता है वहाँ कभी भी आर्थिक संकट नहीं पहुँचता और हमेशा लक्ष्मी माँ की कृपा बनी रहती है। हालांकि कुछ गलतियों की वजह से अक्सर मनी प्लांट का पौधा सूखने लगता है और ये फ़ायदा करने के बजाय नुकसान करने लगता है। तो यदि मनी प्लांट के पत्ते पीले हो रहे हैं, सूखे बेजान से हो रहे हैं, तो सबसे पहले आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि इनके पत्तों का लश ग्रीन होना ज़रूरी है। अब जैसे जैसे सर्दियां आएंगी, पत्ते अक्सर सूखने लगेंगे, तो आपको क्या करना है, सप्ताह में एक दिन ही पानी देना है। प्रॉपर सनलाइट में पौधे को रख देना है, जहां पर पूरे दिन के सनलाइट आ जाए। फरवरी से लेकर के जून तक पौधे को अंदर रखना होता है सेमी शेड एरिया में, और मनी प्लांट को सर्दियों की धूप में ज़रूर रखना चाहिए, नहीं तो पत्ते पीले होने लगते हैं। पानी सप्ताह में एक बार दीजिए। और जब खाद की बारी है तो आप कोई भी जैविक खाद जैसे वर्मी कंपोस्ट या फिर गाय के गोबर की खाद, फ्रेश गाय के गोबर की खाद नहीं देनी है। सड़ी हुई खाद जो नर्सरी पर मिल जाती है, या आपको चाहिए तो ख़रीदने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, वहाँ से ले सकते हैं। सस्ती सी खाद होती है, लेकिन मनी प्लांट के लिए बहुत ही बढ़िया है। वो एक चम्मच देना होता है 10 से 15 दिनों पे। और यदि आप ऐसा कुछ नहीं कर सकते तो सिर्फ आपको क्या करना है, घर में जब आप चावल बनाते हैं और उसको जब हम वॉश करते हैं, धोते हैं, जो पानी निकलता है उसी पानी को जब भी डालना है मनी प्लांट में, वही पानी डालें। इससे भी मनी प्लांट की पत्तियां चमकदार हो जाती हैं। और ज़्यादा डिटेल में जानने के लिए एवरग्रीन वाले चैनल पर जा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी।
चलिए अब मनी प्लांट से जुड़े हुए फ़ायदों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहली चीज़, घर में मनी प्लांट का पौधा लगाते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस पौधे की पत्तियाँ कभी भी ज़मीन को नहीं छूनी चाहिए। पत्तियाँ यदि ज़मीन में छूती हैं तो इससे धन हानि की संभावना बढ़ जाती है। अब आपने देखा होगा कई लोग बालकनी में या कई जगहों पे मनी प्लांट लगाते हैं और वो ज़मीन में उसके पत्ते गिर रहे होते हैं। ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए। मनी प्लांट को हमेशा ऊंचाई के तरफ बढ़ाना है। हमेशा ऊपर ट्रेलिस से बांधिए या फिर आप ऐसे किसी चीज़ से बांधिए जिससे ये ऊंचाई से बढ़ता जाए। नीचे की तरफ, बालकनी से नीचे या छत से नीचे कभी भी ना लटकाएं। जब आप इसे ऊंचाई में बांधते हैं, ये घर में एक पॉजिटिव एनर्जी, एक प्रोग्रेस का साइन है और एक वातावरण में आप कह सकते हैं सकारात्मक ऊर्जा भी भर देता है। दूसरी चीज़, हरा भरा जो मनी प्लांट है वो आर्थिक बरकत के लिए शुभ माना जाता है। इसलिए अगर मनी प्लांट की पत्तियां सूख गई हैं या पीली पड़ गई हैं तो उसे तुरंत हटा दीजिए, पौधे में लगे नहीं रहने देना है। तीसरी चीज़ है, यह थोड़ा अजीब सा लग सकता है, लेकिन कभी भी किसी बाहरी व्यक्ति को मनी प्लांट छूने नहीं देना चाहिए। ऐसे में घर की सुख समृद्धि खत्म होती है। अब कई लोग इसमें क्वेश्चन कर रहे थे लास्ट टाइम जब मैंने वीडियो डाला था कि क्या मनी प्लांट को चुरा कर लगा सकते हैं, छुपा कर लगाने से बरकत होती है। ऐसी कोई ये अंधविश्वास है कि किसी के यहाँ से आप मनी प्लांट छुपा कर लाते हैं तो उससे बरकत होगी। ये लोगों ने खुद ब खुद ही आप कह सकते हैं इन चीज़ों को ईजाद किया है, कहीं भी किताबों में लिखित नहीं है। और मैं जो आपको जानकारी देती हूँ ये हमेशा मैं कहीं से पढ़ कर के ही आपको बताती हूँ, जेन्युइन जानकारी होती है। आप चाहें तो क्रॉस चेक कर सकते हैं, गूगल वगैरह पे चेक कर सकते हैं। वास्तुशास्त्र की माने तो मनी प्लांट का पौधा लगाते समय दिशा का विशेषकर यानी डायरेक्शन का ध्यान रखना ज़रूरी है। इस पौधे को कभी भी पश्चिम यानी कि वेस्ट या फिर उत्तर पूर्व दिशा में नहीं लगाना चाहिए। यह पौधा हमेशा ही दक्षिण पूर्व दिशा में ज़्यादा शुभ माना गया है। तो इस पौधे को सही डायरेक्शन में लगाइए और यदि जगह नहीं है तो किसी भी डायरेक्शन में लगा सकते हैं, लेकिन जो पत्तियां हैं जैसा मैंने बताया लश ग्रीन होंगी तो ये एक पॉजिटिव माहौल को जन्म देगा। ऐसी मान्यता है कि इस पौधे को शुक्र ग्रह के साथ इसका सीधा संबंध है, इसलिए मनी प्लांट के पौधे की पत्तियों को कभी भी शुक्रवार के दिन नहीं तोड़ना चाहिए। इसी के साथ एक चीज़ और है, ऐसी मान्यता है, मानना नहीं मानना आपकी अपनी मर्जी हो सकती है, ऐसी मान्यता है कि अपने घर से मनी प्लांट निकालकर किसी को गिफ्ट नहीं देना चाहिए, इससे शुक्र देवता नाराज होते हैं। शास्त्रों की माने तो शुक्र सुख, शांति और लग्जरियस के, लग्जरी लाइफ के प्रतीक हैं। और जब मनी प्लांट आप दूसरे को गिफ्ट करते हैं तो अपने सुख शांति का कोई भाग आप किसी को दे रहे होते हैं, ऐसा मैंने लिखा हुआ पढ़ा है।
दूसरी चीज़ ये है कि मनी प्लांट को आप अपने घर के अंदर लिविंग रूम में भी लगा सकते हैं, जहाँ पर सेमी शेड एरिया हो। मनी प्लांट को बहुत ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है, तो ज़्यादा सनलाइट में ये पौधा ख़राब हो सकता है। यदि आप वास्तु की नहीं भी मानते हैं तो ये सोचकर इस पौधे को घर में ज़रूर लगाइए कि ये पौधा अपने आस-पास के वातावरण को शुद्ध करता है, जिस जगह पे होता है वहाँ पॉजिटिव इन्वायरमेंट को जन्म देता है। और वास्तुशास्त्र में बताया गया है कि घर में इस पौधे को लगाने से आसपास का वातावरण शुद्ध रहता है और वास्तु दोष खत्म होते हैं। इस तरीके से आप मनी प्लांट को घर में लगाइए, छोटे बड़े किसी तरीके के कंटेनर में लगा सकते हैं। मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें।